गढ़चिरौली जिले में जंगली क्षेत्र होने के कारण हाथी कृषि के साथ साथ मानव बस्तियों में भी उपद्रव मचा रहे हैं। वन सांस्कृतिक कार्य और मत्स्य पालन मंत्री सुधीर मुनगंटीवार ने इन हाथियों के कारण घरों को होने वाले नुकसान के मामले में दिए जाने वाले मुआवजे की राशि बढ़ाने का निर्देश दिया।
वन मंत्री सुधीर मुनगंटीवार ने गढ़चिरौली जिले में हाथियों और बाघों के कारण संपत्ति के नुकसान के संबंध में सेमिनरी हिल स्थित वन विभाग के हरि सिंह सभागार में मुनगंटीवार की अध्यक्षता में एक समीक्षा बैठक में बोल रहे थे। इस अवसर पर विधायक देवराव होली, कृष्णा गजबे, सुभाष धोटे सहित प्रमुख सचिव वन बी वेणुगोपाल रेड्डी, प्रधान मुख्य वन संरक्षक वन बल के प्रमुख शैलेंद्र टेम्भुनीकर, प्रधान मुख्य वन संरक्षक वन्यजीव महीप गुप्ता, nagpur के मुख्य वन संरक्षक लक्ष्मी, गढ़चिरौली के मुख्य वन संरक्षक एस रमेश कुमार एवं वन विभाग के अधिकारी इस अवसर पर उपस्थित थे। गढ़चिरौली का दो तिहाई हिस्सा जंगल से घिरा हुआ है। पिछले कुछ वर्षों में यहाँ तेईस हाथियों का झुंड आ चुका है। झुंड यहाँ के घरों को नुकसान पहुँचा रहा है। इस मुआवजे की रकम बढ़ाई जानी चाहिए। साथ ही हाथियों द्वारा काटी गई धान एवं कृषि सामग्री की क्षति होने पर मुआवजे का प्रावधान किया जाए। जंगल से लगी बंजर भूमि पर वृक्षारोपण की संभावना की जांच के संबंध में मुनगंटीवार ने वन विभाग के अधिकारी को निर्देशित किया। उन्होंने आगे कहा कि गढ़चिरौली जिले के बावन गांवों में जहां बाघ और हाथी घूमते हैं, वन सीमाओं पर बाड़ लगाने की कार्रवाई की जानी चाहिए। इसके लिए आवश्यक धनराशि श्यामा प्रसाद मुखर्जी योजना या जिला योजना निधि से ली जानी चाहिए। उन्होंने लंबित मुआवजे के मामले में ग्रामीणों को तत्काल आर्थिक सहायता उपलब्ध कराने और इस संबंध में रिपोर्ट सौंपने को भी कहा। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहट के साथ अभिषेक पानसे की रिपोर्ट।